Hello friends, welcome to my channel Ratan Baisa ki Rasoi. तो आज हम हमारे रसोई में राजस्थान की फेमस बेसन की चिक्की लेके आए हैं। बहुत सिंपल तरीके से बनाना बताएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल प्रेस ज़रूर कीजिए ताकि नया वीडियो जल्दी से देख पाए। तो ये हमने एक मोटी सी कढ़ाई ले ली है, उसमें डाल दिया है घी और बेसन। हमने यहाँ पे दो किलो बेसन लिया है, तो हमने यहाँ पे एक किलो घी लिया है। घी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से एक्स्ट्रा ले सकते हैं। तो हम इसे गैस की फ्लेम को लो मीडियम रखते हुए थोड़ा सा घी और ऐड करते हुए बड़े से स्पैचुला से इस तरह से चलाते रहेंगे। चलाते रहना है, छोड़ना बिल्कुल नहीं है। गैस की फ्लेम को लो मीडियम ही रखना है। सुनहरा कलर आने तक हम इसे अच्छे से बेसन को भून के ले लेंगे। तो ये देखिए बेसन का कलर जो है चेंज हो चुका है। ingredients जो है मैं डिस्क्रिप्शन में देती हूँ, तो आप वहाँ से ले सकते हैं और नाप तोल के बनाइए, बहुत ही अच्छी बनेगी। तो ये हमारा बेसन भुन चुका है। अब हमने बेसन को एक परात में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब हमने उसी कढ़ाई का इस्तेमाल करते हुए हमने यहाँ पे डेढ़ किलो आप यहाँ पे चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो ज़्यादा ले सकते हैं। बर्तन से नाप लीजिए, फिर उसका एक तिहाई आप पानी लीजिए। पानी यहाँ पे कम लेना है। अब हम इसकी चाशनी बना लेंगे। सबसे पहले गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और इस तरह से स्पैचुला चलाते हुए हम चाशनी बना लेंगे। चाशनी को चेक करने का एक आपको तरीका बताती हूँ। एक बाउल लीजिए और बाउल के अंदर पानी डालिए। पानी में आप चाशनी के दो तीन ड्रॉप्स बूंदे गिराइए। अगर आपकी चाशनी वहाँ पे जम रही है, इसका मतलब जो है चाशनी आपकी परफेक्ट बन गई है। या फिर आप हाथों के बीच में रब करके देख सकते हैं, एक या डेढ़ तार की चाशनी आपको बनानी है। अगर चाशनी आपकी अच्छी नहीं बनेगी तो चक्की जो है अच्छी नहीं बनेगी। तो कटोरी में पानी लीजिए, पानी में ड्रॉप्स गिराइए। अगर चाशनी जम रही है तो चाशनी परफेक्ट है। अब हम इसके अंदर कलर डाल देंगे। कलर अब अगर अवेलेबल है तो आप डालिए, वरना ऐसे भी बना सकते हैं। अब हम इसमें भुना हुआ बेसन इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये सारा प्रोसीजर करते समय आपके पास अगर कोई हेल्पर है तो उन्हें बोलिए थाली या फिर प्लेट को जो है घी से ग्रीस करके रख दे, क्योंकि अच्छे से मिक्स होने के बाद में हमें इसे फटाफट से थाली में ट्रांसफ़र करना है, वरना ये कढ़ाई के अंदर भी कभी-कभार जम जाती है। तो इसे पहले अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। इसी बात का आपको खास करके ध्यान रखना है। एक से दो हेल्पर रहेंगे तो अच्छा रहेगा, या फिर कम क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप खुद अकेले भी कर सकते हैं। तो ये हमारा परफेक्ट हो चुका है, अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम घी से ग्रीस की हुई गैस की फ्लेम को मैंने यहाँ पे बंद कर दिया है। फटाफट से कढ़ाई को नीचे उतारेंगे और हम जूम करके बता रहे हैं, देखिए इस टाइप का लिक्विड ही रहना है, ज़्यादा थिक होगा तो ये कढ़ाई में ही जम जाएगा। थालियाँ जो हैं मैंने पहले से घी से ग्रीस कर रखी थी, तो इस तरह से हम डालते जाएंगे और फिर थाली को इस तरह से थोड़ा सा शेक करेंगे तो ये इवनली थाली के अंदर फैल जाएगी। तो ये देखिए इतनी सारी थालियाँ में मैंने सर्व कर दी हैं। अब आप चाहे तो इसके ऊपर चांदी का वर्क लगा सकते हैं, काजू किशमिश लगा सक सॉरी किशमिश नहीं लगाने हैं, ड्राई फ्रूट्स को कट करके आप लगा सकते हैं। तो अब हम थोड़ी सी ज़्यादा ठंडी नहीं होने देंगे, हम फटाफट इसमें कट लगा लेंगे। अनमोल्ड इतना जल्दी नहीं करेंगे, बट हम इसे कट लगाएंगे तो बहुत ही आसान से हमारे कट्स जो हैं लग जाएंगे। तो इस तरह से गरम-गरम में ही हमें चाकू की सहायता से आपको जो शेप पसंद है, छोटे मोटे काजू कतली शेप में, स्क्वायर में, जिस टाइप से पसंद है आप उस टाइप से कट कर सकते हैं। तो कुछ को जो है मैंने काजू कतली के शेप में यानी कि डायमंड शेप में कट किया है और कुछ को जो मैंने स्क्वायर शेप में कट किया है। तो ये छोटी-छोटी प्लेट्स हैं, इसलिए बहुत सारी प्लेट्स में ये चक्कियाँ जो है मैंने जमाई हैं। तो ये हमारी बेसन की चिक्की जो है बनके रेडी हो चुकी है। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए और वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए।